आज हम देश का पहला आदिवासी महिला राष्ट्रपति बनी हुई श्रीमती drupadimurmu जी के बारे में थोड़ा सा जानने के लिए कोशिश करेंगे, क्योंकि उनके जीवन बहुत संघर्ष से बीती हुई है और हर किसी को उनके जीवन शैली से कुछ ना कुछ सीख ज़रूर मिलेगी। तो थोड़ा सा उनके बारे में। drupadimurmu जी का जन्म ओडिशा के मयूरभंज ज़िले के रायरंगपुर से करीब 25 किलोमीटर दूर ऊपरबेड़ा गांव में 20 जून 1958 को हुआ है। उनके पिता का नाम बिरंची नारायण टुडू है और उनके पति का नाम श्याम चरण मुर्मू है। वो एक आदिवासी संताली फैमिली से आती है। उन्होंने अपना ग्रेजुएशन भुवनेश्वर के रमा देवी कॉलेज से किया है। उन्होंने कुछ साल बिजली विभाग में जूनियर असिस्टेंट के रूप में काम किया और कुछ साल Aurobindo integral education and research Rairangpur में असिस्टेंट टीचर के तौर पे भी काम किया था। उन्होंने 1997 में पहली बार राजनीतिक जीवन की शुरुआत की थी। वो पहली बार अपने ही ज़िले में पार्षद चुनी गई थी। उसके बाद अनुसूचित जनजाति मोर्चा का उपाध्यक्ष बनी और 2002 से 2009 तक भाजपा भाजपा की अपने ही मयूरभंज ज़िले में जिलाध्यक्ष बन रही, बनी थी। वो उड़ीसा में दो बार विधायक बनी। उनको उड़ीसा विधानसभा ने 2007 में सर्वश्रेष्ठ विधायक के लिए नीलकंठ पुरस्कार से सम्मानित कराया गया था। उन्होंने ट्रांसपोर्ट एवं वाणिज्य विभाग में और मत्स्य विभाग में उड़ीसा सरकार में मंत्री बनी थी। उन्होंने अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाई थी। उन्होंने झारखंड की पहली महिला राज्यपाल के तौर पे भी काम किया है। उन्होंने अपना काम बखूबी निभाया तब भी और कब कई बार भाजपा सरकार के कई विधायकों को वापस करा दी दी थी उन्होंने। संघर्ष और दुख और समर्पण से भरी रही उनकी ज़िंदगी। उनके निजी ज़िंदगी के बारे में बात करेंगे तो उनके दो बेटे और एक बेटी में से दोनों ही बेटे को हरा दिया था उन्होंने और कुछ साल बाद अपने पति को भी। उनकी बेटी का नाम इतिश्री है। उन्होंने अपने ससुराल की ज़मीन को एक स्कूल के नाम कर दिया है, जिसमें अब गर्ल्स और बॉयज़ हॉस्टल बन चुके हैं। उस स्कूल में कुल सत्तर बच्चे पढ़ाई करते हैं। इसी तरह से उनके जीवन के बारे में बहुत कुछ सीख मिलती है हम सबको कि कितनी भी परेशानी आ जाए, हिम्मत हारना नहीं चाहिए। उन्होंने भी खुद को ऐसे ही संभाला और आज देश की सबसे बड़ी पद, देश का पहला आदिवासी महिला राष्ट्रपति बन गई हैं।